Welcome to Abhiruchi channel. आज हमारा विषय है वर्ण विचार, जिसे हम Phonology के नाम से जानते हैं। सबसे पहले वर्ण विचार की परिभाषा। वर्ण वर्ण क्या है? वह छोटी से छोटी ध्वनि जिसके और खंडन या टुकड़े नहीं किए जा सकते, उसे हम वर्ण कहते हैं। इसके बाद है हमारा वर्णमाला। वर्णमाला क्या है? वर्णों के समूह को ही वर्णमाला कहते हैं। हिंदी में हमारे जो वर्णमाला है, इसका एक व्यवस्थित क्रम है, एक के बाद एक व्यवस्थित क्रम है, इसको ही हम वर्णमाला कहते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे स्वरों की संख्या कितनी है। स्वर अ से लेकर औ तक हमारे हैं, जिसमें हमारी संख्याएं ग्यारह है। अयोगवाह जो है अंग और आहा, ये दो हैं। आगत ध्वनियाँ अ और नुक्ता है, जिसकी संख्या दो है। व्यंजन हमारे तैंतीस हैं, क से लेकर ह तक हमारे व्यंजन तैंतीस हैं। अन्य हमारे ड और ढ हैं जो दो हैं, और संयुक्त वर्ण छ, त्र, ज्ञ और श्र, ये हमारे संयुक्त वर्ण हैं, इनकी संख्या चार है। इस प्रकार हम आगे बढ़ते हैं। स्वर, स्वर किसे कहते हैं? अन्य ध्वनियों की सहायता से बिना बोले जाने वाले वर्ण को स्वर कहते हैं। स्वरों में उच्चारण में हवा हमारे मुख से बिना किसी रुकावट के निकलती है। हिंदी में कितने स्वर होते हैं? ग्यारह। स्वर के भेद, स्वर के तीन भेद हैं, ह्रस्व स्वर, दीर्घ स्वर और प्लुप्त स्वर। ह्रस्व स्वर की परिभाषा देखेंगे। जिन स्वरों के उच्चारण में बहुत थोड़ा सा समय लगता है उसे ह्रस्व स्वर कहा जाता है। ये चार हैं, आ, ई, उ, री। दीर्घ स्वर, जिन स्वरों से उच्चारण में ह्रस्व स्वर से लगभग दुगना समय लगता है उन्हें दीर्घ स्वर कहते हैं। ये सात हैं, आ, ई, उ, ए, ऐ, ओ और औ। प्लुप्त स्वर, जिन स्वरों के उच्चारण में दीर्घ स्वरों से भी अधिक समय लगता है उसे प्लुप्त स्वर कहते हैं। जैसे ओम, इसका प्रयोग बहुत कम होता है। प्लुप्त स्वर का प्रयोग प्रायः दूर से बुलाने के लिए किया जाता है, जैसे अरे श्याम इधर आना।
स्वरों की मात्राएँ। स्वरों का स्वतंत्र रूप से प्रयोग किया जाता है, किंतु जब स्वरों का प्रयोग व्यंजनों के साथ मिलकर किया जाता है तब उसका स्वरूप बदल जाता है, उसे हम मात्रा कहते हैं। इसके पश्चात हम देखेंगे व्यंजन। स्वरों की सहायता से उच्चारित वर्णों को ही हम व्यंजन कहते हैं। स्वरों की सहायता से उच्चारित वर्णों को ही व्यंजन कहते हैं। व्यंजन के भेद: स्पर्श व्यंजन, अंतःस्पर्श व्यंजन, ऊष्म व्यंजन। ये हमारे व्यंजन के तीन भाग हैं। इसके पश्चात हम अभी तक जो पढ़े हैं उसकी हम पुनरावृत्ति करेंगे। जैसे सबसे पहले आपको याद करना है कि वर्ण किसे कहते हैं। वह ध्वनि जिसके और अधिक टुकड़े ना किए जा सके उसे हम वर्ण कहते हैं। इसके बाद है वर्णमाला किसे कहते हैं। वर्णों के व्यवस्थित समूह को वर्णमाला कहते हैं। वर्णों के कितने भेद हैं? वर्णों के दो भेद हैं, स्वर और व्यंजन। हिंदी में कितने स्वर हैं? हिंदी में ग्यारह स्वर हैं। व्यंजनों का उच्चारण स्वरों की सहायता से होता है। व्यंजनों का उच्चारण स्वरों की सहायता से होता है। स्वर के कितने भेद हैं? स्वर के ह्रस्व, दीर्घ और प्लुप्त, ये हमारे तीन भेद हैं। व्यंजन के कितने भेद हैं? व्यंजन के तीन भेद हैं, स्पर्श, अंत स्पर्श और ऊष्म व्यंजन। संयुक्त व्यंजन चार हैं, छ, त्र, ज्ञ और श्र। अनुस्वार का उच्चारण नाक से होता है। वर्णों को अलग अलग करके लिखना वर्ण विच्छेद कहलाता है। वर्तनी में अशुद्धियों का मुख्य कारण ही अशुद्ध उच्चारण होता है। Thank you.